तो यह गाइस हाई आकर शर्मा यह यह फ्रॉम ट्रेडर्स गाइड लाइब रिसेंटली अभी मैंने अपडेट किया हुआ है इंडिकेटर को इन टीजी एडी एक्स जो हम बॉट्टम में जो इंडिकेटर यूज करते हैं टीजी एडी एक्स यह वाला राइट यह वाला लेइड लेवल अंडिकेटर में अपडेट किया है तो इसके अन्दर मेंने लेवल स्टाले हैँ और वाले यू पोल्ट्ट इन ओर शोल्ड जोन को यह यह यहां पर ऑवरबॉर्ट 75 में रिखा हुआ है आप उसको कॉस्टमाइब कर सकता है आपके हिसाब से और ओर सोल्टो default करके save कीजिए उसको तो वो चार्ट पे accordingly apply करेगे तो यहां पर जब भी ओर बॉर्ट में जाएगा यह वाला जो portion है green जैसे वो और बॉर्ट में जाएगा तो यह portion आपको यहां पर green आएगा similar ऊपर जो चार्ट के ऊपर reflect होगा जब बी ओर बॉर्ट जोन आएगा यहां पर आपको purple candles दिखेंगे साइडवेज मार्केट के आपको अलड़ी पता है कि साइडवेज मार्केट जब 60 40 zone के अंदर आता है white candles आते जैसे और बॉर्ट एरिया में जाता है वहां पर आपको purple candles मिलेगी ओके तो यह वाला है और बॉर्ट एरिया वाला अभी पीछे चलते हैं यह देखो वाइट पोशन यह पूरा साइडवेज मार्केट का पोशन है ओके यह वाला देखो यहां प लिए उसके बाद मार्केट साइडवेज गए उसके बाद फिर से और बॉर्ट एरिया आगे तो यह आपके प्रॉपिट बॉकिंग जोन के लिए आप यूस कर सकते हैं यह यह वाल वर्वैरी वेल अभी सैल का विपोशिशन में देख लिए तो यह आप देख सकते हो सैल का सिगनल आया सारे confirmations मैच हो गए और यहां पर और सोल्ड पोशन आगए और सोल्ड जो है आपको ब्लू कलर की लाइन केंडल दिखेगी और और बॉर्ट है वह आपको परपल कलर की दिखेगी और सेम यहां पर जैसे और सोल्ड में जाएगा तो यहां पर आपको रेड कलर का यहां पर अगर एंटरी करते हो जैसे आपको परपल कैंडल दिखति यहां पर प्रॉफीट करके निकल जाओ इटी सफिक्तम सिंपल इंडिकेटर बढ़ा हुआ है आप कंडिशनस मैच करो करो आराम से आप प्रॉफीट बूकर सकते हो और यह कोई भी मार्केट कि यह आप क्लिए कोई भी मार्केट में आप यूज कर सकते हैं I hope you understand still कुछ भी confusion हो feel free to talk to me I am here to guide you guys okay support resistance zones I hope सब लोग यूज कर ही रहे होंगे right okay यह सारे highlighters आपको मिल जाएंगे यहां पर okay so this is the update for now or still कुछ भी confusion feel free to talk to me right यह आप देख सकते हो यह वाला highlighter okay bike entry किया उसके बाद यहां पर highlighter आ गया highlighter का मतलब वैसा नहीं कि आप वहां पर profit booking कि कर लो depends on you अगर आप highlighter मिलता है अगर वहां पर आप resistance का weight करते हो तो वहां तक भी आप trade कीच सकते हो depends on you right एक lower low जैसे candle बनता है right यहां पर suppose candle यहां पर उसने close किया तो यहां पर profit book कर सकते हो fine ऐसा जरूर नहीं कि यह जैसे आता है वहां पर profit book करो depends अगर आप swing trading करते हो तो आप कर सकते हो risk नहीं लेना है तो right अगर आप risk taker हो तो you can wait for the lower look handles जैसे lower लो बनता है profit book करके निकल जाओ okay so I hope it's understood still कुछ भी confusion हो तो feel free to talk to me and happy new year to all of you guys right starting पूल गया actually no worries fine so I hope you guys are doing well and stay connected group में अभी तक join नहीं किया मैं group की link share करता हूं please join the group and future updates आपको मिलते रहेंगे on time okay thanks for your time guys thank you thanks a lot